नमस्कार मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube channel INANIYA EDUCATION में स्वागत है। आज मैं एक बहुत ही शानदार न्यूज़ लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। आज की जो न्यूज़ है वो राज्य कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया है, जिसमें जो Purani pesion है वो बहाल करने के आदेश जारी किए हैं। इस पर हम विस्तार से आगे बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल INANIYA EDUCATION को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे इस कलर का एक बटन है, उस पर क्लिक करें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा जिसे ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आपको आने वाले हर न्यूज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि Purani pesion bahali के लिए सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, जिसमें कर्मचारियों की जीत हुई है और पुरानी के जो पेंशन है उसके केस में आज NPS के कर्मचारियों को सर्वोच्च न्यायालय में शानदार जीत प्राप्त हुई है। कर्मचारियों की Purani pesion स्कीम के हक में फैसला सुनाया और Purani pesion के पक्ष और विपक्ष में क्रम से कर्मचारी और भारत सरकार का पक्ष सुनते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने इस निष्कर्ष पर पहुंचा है कि नई पेंशन स्कीम कर्मचारियों के हित में नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि नई स्कीम है वो कर्मचारियों के लिए बहुत ही लॉस साबित हो रहा है उसमें, इसलिए जो सर्वोच्च न्यायालय ने इन दोनों के पक्ष सुनने के बाद फैसला सुनाया है कि 1 अप्रैल 2004 से Purani pesion को जिस आधार पर कर सर, रद्द कर सरकार ने NPS को लागू किया था वो एकदम गलत था। कर्मचारियों को उनकी नियुक्ति की तिथि से Purani pesion के सभी लाभ दिए जाएंगे, अर्थात कोई भी कर्मचारी जो कि जिस दिन से नियुक्त हुआ है उसी से उनको Purani pesion का लाभ दिया जाएगा। न्यायालय ने सरकार के NPS के पक्ष में दी गई सभी दलीलें और सरकार की Purani pesion स्कीम को लागू करने की वित्तीय व्यवस्था के सभी तर्कों को नकार दिया। सरकार ने यह भी तर्क दिया कि हम Purani pesion बहाल करेंगे तो इससे बहुत सारी वित्तीय पर, जो प्रभाव पड़ेगा और हमारे पास बहुत ही वित्तीय जो लॉस होगा, जिसके कारण से फिर भी जो सर्वोच्च न्यायालय है उसने इन तर्कों को खारिज कर दिया और जो भी NPS के पक्ष थे उन सभी के को खारिज करते हुए पुरानी जो पेंशन है उसको बहाल करने के निर्देश दिए। और इसकी आपको कॉपी नीचे मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, जो कि 35 पेज की एक कॉपी है, काफ़ी बड़ी है, आप उसे पढ़ सकते हैं आसानी से। ये इस प्रकार की ऑर्डर संख्या वगैरह आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं और इसके अलावा आप इस कॉपी को नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहां से आप डायरेक्ट इसको पढ़ सकते हैं। ये आपके जो सीजीआई अमित मिश्रा है, सॉरी दीपक मिश्रा है, उनका ये जजमेंट है और आप अगर इंग्लिश सब्जेक्ट से हो तो आसानी से इस कॉपी को पढ़कर समझ भी सकते हैं कि इसमें क्या ऑर्डर दिया है। वैसे मैंने आपको बता दिया है कि इसकी संपूर्ण डिटेल की किस प्रकार ये केस हुआ और इसमें क्या नतीजा रहा। और जल्द ही सरकार को अब Purani pesion से संबंधित जो आदेश है वो जारी करने पड़ेंगे। धन्यवाद दोस्तों।